अगर इंटर्वियू में आपसे ये सवाल पूछा जाए, डिस्काइब और फामिली बैक्राउंड, अब इस सवाल के अंदर आपको अपने पेरंट्स के बैक्राउंड की बात करनी है, फादर, मदर, एंड फामिली, सिब्लिंग्स के अंदर, जब आपके भाई भेनों के बारे में बात करनी है, जब आपने पेरंट्स के बारे में बात करते हो, तो आपको उनका एजुकेशनल बैक्राउंड पता होना चाहिए, वो कहां काम कर रहे हैं, और वो कितनी सैलरी विड्रॉ करें, यह आपको क्लियर होना चाहिए, आपके फादर की करेंट पोजिशन क्या है, और वो क्या काम कर रहे हैं, सिमिलरली अगर आपकी मदर भी वरकिंग है, तो आपको उनके बार में भी पता होना चाहिए, नाव नेक्स कम्स और सिब्लिंग्स, ब्रदर, सिस्टर, एल्डर, या फिर आपसे वो छोटे, तो वो क्या कर रहे हैं, उनकी क्या एजुकेशन है, वो क्रेंटली क्या कर रहे हैं, वो भी आपको क्लियर होना चाहिए, नेक्स क्वेशन इसी से आता है, कि उनका क्या thought process है, आपके IB join करने के ऊपर, तो most of the time candidates ही बताते हैं, yes, they want me to join, etc, etc, बट यहाँ पर कहीं बार counter question आजाता है, कि अगर आपके parents, आपको मना कर देते हैं, intelligence bureau join करने से, तो इस case के अंदर आप क्या करोगे, तो आप definitely बोलते हो कि मैं उनको convince करूँगा, बट बच्चे सिर्फ convince की बात करते हैं, यह नहीं बताते हैं, कि वो किस तरीके से convince करेंगे, job security की बात करेंगे, career growth की बात करेंगे, salary की बात करेंगे, these are the pointers which you need to have, when you are answering this question, to details about your family, and counter questions related to, if they say no to join the IV,